जेहन दोस्तों आप देखरेंए Defense Gann यूट्यूब चैनल दोस्तों आपने स्मार्ट फोन के बारे में सुना होगा, स्मार्ट टीवी के बारे में सुना होगा लेकिन क्या आपको पता है कि अब 12 बोर पंप एक्शन जो सौटकन होती है वो भी स्मार्ट हो रही है और इसमें क्या-क्या फंक्शन है क्या-क्या टेक्नोलोजिकली एडवांसमेंट जोड़े गए हैं वो सबको जानने वाले हैं कहां पर यह रिलीज हुई है वो सबको जानन तीन हो जिसने कंपनी ने इनको डिजाइन किया है उसका नाम है क्लासिन को कंसन दोस्तों इसी कंपनी ने एक बारे बोर स्मार्ट पंप एक्शन लांच की है जिसका मॉडल है MP-155 Ultima और यह जो स्मार्ट गन है मतलब स्मार्ट गन आपको क्यों कह रहे हैं इसको वो भी आप आपको बताते चलिंग तो सबसे पहले जानते हैं इसके थोड़े बहुत जो स्पेसिफिकेशन उसके बारे में यह सेमी ओटोमेटिक पंप एक्शन सौर्ट गन है और यह बारे बोर जो कैलिवर है उसके उपर ही बेस्ट है इसकी जो लैंध है आल्मोस्ट 1000 mm है लेकिन इसक तो रहे है जो कि इसमें एक कंप्पीटर और डिस्प्लीं भी लगा हुआ है जो कि जिस्ट जो होता है उसके अभब साइड में लगा हुआ है आप पिक्चर में देख सकते हैं इसके जरी आप कई जो एक्सटरनल डिवाइस उनको सिंख्रोनाईज करके इस गन के साथ जोड सकते हैं इसमें डिस्पले में आप देख सकते हैं कितने आपके कार्टेज बचे हुए हैं कितने आपने फायर कर दिए इस बारबोर स्मार्ट पंप एक्षन जो की क्लासिन को कंसंद द्वारा निरमित है इसमें कैमरा भी लगा हुआ है और टाइप C पोर्ट भी है जिसके जरी आप जो है क्नेक्ट कर सकते हैं जो Extranal Device होते हैं उनको आप इस कैमरे के जरी अपनी बीडियो है रिकौर्ड कर सकते हैं जब आप स्ूटिंग कर रहे होते है उस टाइम पर दूसरा आप लाइब Spreem義 कर सकते हैं इस केमरे की मदद से तो देखा है ना पूरी की पूरी स्मार्ट पंप एक्शन गन ऐसी जो यूनिक आइडिया है बड़े अच्छे लगते हैं इस बारे बोर स्मार्ट पंप एक्शन में कमपास भी है टाइमर भी है और स्टॉप बाच भी लगा हुआ है जिसके जरी आप चल रहा हूँ फिर आप पूछ सकते हैं भविस में आ जाए तो कह नहीं सकते हैं फिलाल कोई भी इसके चांस नहीं है भारत में आने के क्योंकि देखे कितना यूनिक आइडिया है और उन्होंने उस आइडिया को एक अच्छा खासा स्मार्ट पंप एक्शन गन में उतार द कि वाया हूए तो प्लीजिस इस वीडियो को लाइक करिए उसेर करिए और हमारी चैनल को सब्सक्राब करें कि सब्सक्राइब करने और बैल आइकन भी दवा लें मिलते हैं अगरी वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैबार